Okay, then welcome to the next lecture. और आज है हमारा AutoCAD Mechanical 3D modelling lecture number 12। और इस लेक्चर में एक स्टूडेंट्स हैं हमारे, उनको बेसिक मॉडलिंग जानना था, एग्जाम बेसिक मॉडलिंग। तो आज मैं पिछले लेक्चर्स में जितने भी पार्ट्स बताया है उससे भी थोड़ा सा बेसिक में चला जाता हूँ, है ना। और इस शीट को पूरा मैं सिर्फ और सिर्फ उनके लिए ही बनाऊंगा। इसमें टोटल के टोटल 8 पार्ट्स हैं और आज के लेक्चर में मैं इस 8 पार्ट को कंप्लीट करके दिखाने वाला हूं। तो जो स्टूडेंट्स मतलब बेसिक थ्री डी मॉडलिंग्स को सीखना चाहते हैं तो इस लेक्चर को पूरा देखिए और अच्छे से समझिए। किसी तरह का कोई दिक्कत आती है then feel free to ask, okay. और जो लाइव ज्वाइन कर रहे हैं, है ना, उनको तो आज़ादी है पूरी तरह से, कुछ भी पूछ सकते हो अपनी माइक ऑन करके, ओके। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे इस 9 नंबर वाले पार्ट से और इसको हम देखेंगे। बिल्कुल छोटे-छोटे पार्ट्स में ले रहा हूँ क्योंकि जो लोग बिल्कुल भी बिगिनर लेवल के हैं, यानी कमांड्स थोड़ा बहुत जानते हैं और उनको आगे समझ में नहीं आ रहा, तो उनके लिए ये है। अगर आपको ये छोटा पार्ट आता है तो आपके लिए ये वीडियो नहीं है या फिर ये लेक्चर नहीं है, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्ट करेंगे। आज के इस लेक्चर में पूरा शीट हम ख़त्म करने वाले हैं। तो चलते हैं, पार्ट नंबर 9 से हम लोग शुरुआत करेंगे। हमने बेसिक सेटिंग्स कर लिए हैं और आप चाहो तो यूनिट वगैरह अपने हिसाब से भी सेटिंग कर सकते हो, ठीक है। तो चलते हैं, यू एन इंटर कर देता हूँ। यूनिट्स के लिए U N enter is the shortcut. और यहाँ से हम क्या कर लेंगे, 0.00 का प्रिसीजन रहेगा। फिर यहाँ से आप मिलीमीटर्स को सेलेक्ट कर लीजिए और ओके कर दीजिए। फिर मैं क्या कर लेता हूँ, ड्राइंग लिमिट सेट कर लेता हूँ। ये आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कहीं भी सेट कर सकते हैं। तो लोअर लेफ्ट कॉर्नर जो zero comma zero and upper right corner thousand comma thousand का मैं बार बार रखता हूँ, ठीक है। तो मैं आज भी उसी का इस्तेमाल करूँगा। ग्रिड मोड को ऑफ रख दीजिए क्योंकि अभी हम ग्रिड मोड के बारे में पूरी तरह से जान चुके हैं, कब इसका इस्तेमाल करना है, कब इसका इस्तेमाल नहीं करना है, इसके बारे में भी हम पूरी तरह से जान चुके हैं। आपको मैं कितनी बार बता चुका हूं कि बाबा आपको किसी भी तरह से कोई दिक्कत आती है then feel free to ask. और जो लाइव लेक्चर में है उनके लिए कभी भी माइक अपना खोलिए और पूछिए बिंदास, है ना। मुझे अच्छा लगेगा कि आप अपने डाउट्स मुझे दीजिए, हम आपको सॉल्यूशन देंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है।
तो देख लीजिए इसको बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, इसको बनाने के लिए हमें करना होगा स्टार्ट, और किस साइड से हमें स्टार्ट करनी है तो we are going to start from left side. Okay, so profile को रीड कीजिए, उसके डायमेंशंस को रीड कीजिए एंड हमें उस तरह का प्रोफाइल बनानी है। देन बाद में हम क्या करेंगे, इस मटेरियल को रिमूव करेंगे एंड फिर बाद में हम इस मटेरियल को रिमूव करेंगे। So let's have a look. तो we are going to start from the left side. यहाँ से मैं लेफ्ट ले लेता हूँ और आराम से देखने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है, मैं कोई भागा भागी नहीं करूँगा, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ है टोटल हमारा 45 है, 45 में से और इसकी हाइट टोटल दी हुई है 30, है ना। तो 45 बाय 30 का हम क्या कर सकते हैं, आ, एक रेक्टेंगल ले सकते हैं। 45 बाय 30 का रेक्टेंगल ले लेते हैं, 45 टैब 30, ओके, ये हो गया हमारा पहला स्टेप। और देखिएगा यहाँ पर एक और दिया हुआ है, इसको चैम्फर बोलते हैं, 12 बाय 12 का चैम्फर। तो मैंने पिछले लेक्चर्स में चैम्फर को भी बताया हुआ है। तो हम C H A is the shortcut for chamfer. और यहाँ पे डिस्टेंस लेना है, इसलिए आप यहाँ पे डिस्टेंस पे क्लिक कीजिए। और डिस्टेंस हमारा 12 इंटर और दूसरा वाला भी 12 इंटर है। एंड देन आप इस लाइन को सेलेक्ट कीजिए एंड इस लाइन को सेलेक्ट कीजिए, ये देख लीजिए हमारा आ चुका है, ठीक है। याद रखिए यहाँ पर जो पॉली लाइन होता है उसको मत क्लिक कीजिएगा, नहीं तो चारों साइड में हमारा चैम्फर आ जाएगा। बस इतना ही सा हमें फिलहाल तो काम करना है, बाद में मैं ये सब बना लूँगा, ठीक है। तो चलते हैं, इसको मैं राइट क्लिक करके साउथ वेस्ट ले लेता हूँ, क्योंकि हमने स्टार्ट लेफ्ट साइड से किया है। आई बात समझ में? और आगे बढ़ेंगे हम लोग, इसमें प्रेस पुल का इस्तेमाल करूंगा। इसको मैंने सेलेक्ट किया। देखिए अगर ये नहीं आ रहा है तो हमें क्या करना चाहिए, ज़रा सा आप यहाँ पे शेडेड ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। एंड देन यहाँ से आप प्रेस पुल कर दीजिए, ये हाईलाइट हो जाएगा। और इस तरह से आप इधर भी या फिर इधर भी, दोनों साइड में से किसी भी साइड में आप प्रेस पुल कर सकते हो, ठीक है। इसकी टोटल प्रेस पुल लेंथ दिया गया है यहाँ 60 की, तो आप 60 ले सकते हो, चाहे इधर लो या इधर लो, नो प्रॉब्लम। मैं इधर ले लेता हूँ, 60 का ले लिया मैंने, ठीक है। कोई ज़रूरत नहीं है इस टूडी की, तो आप यहाँ से इसको डिलीट भी कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। अब बढ़ते हैं आगे। अब देखिए यहाँ पे क्या है सर जी, इधर से 24, इधर से 15, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अगर चाहें तो एज को भी कॉपी कर सकते हैं, जैसे कि U C S double enter कर दो। मैं यहाँ पर बताया हुआ है how to use, how to copy the edges, है ना। पिछले एक पार्ट में मैंने इसका इस्तेमाल किया था, कॉपी एज। मैंने इस एज को किया सेलेक्ट, स्पेस, इधर क्लिक करूंगा, इधर जाऊंगा, इधर 24 है, ये देखिए 24 का आ गया।
फिर आप क्या कर सकते हो, यहाँ से 15 में कॉपी कर सकते हो। तो आप इसका इस्तेमाल कीजिए। ये लेता हूँ और इस एज को मैंने सेलेक्ट किया, एंटर किया, यहाँ पे क्लिक किया और ये रहा 15 एंटर। और इस तरह से मुझे एक रीजन मिल जाता है और इस इसको मैं इस रीजन को प्रेस पुल करके मटेरियल रिमूव कर सकता हूँ। And you can see here 10 we have, तो आप यहाँ से 10 वैल्यू डाल सकते हो। ये हो गया हमारा 10 का। मैं इस टू डी को हटा देता हूँ, है ना। नीट एंड क्लीन रखिएगा अपना ड्राइंग तो आपको जल्दी आ, समझ में आएगा। ये देखिए 10 बाय 10 का है यहाँ पे कटआउट, तो आप इधर से भी आप कर सकते हैं कॉपी। मैं एक एक करके बता रहा हूँ। सेलेक्ट, राइट क्लिक, यहाँ से आप राइट क्लिक मत कीजिए, इंटर कीजिएगा, या तो स्पेस कर सकते हो, ठीक है। देन यहाँ से फिर से मैं एज लेता हूँ, इस एज को लिया मैंने, स्पेस किया, यहाँ से 10 ले लेता हूँ, ठीक है। इट्स वेरी सिंपल, दोनों साइड से हमारा आ गया है। देन प्रेस पुल, ये देखिए हमारा छोटा सा पार्ट था, ये हमारा बनके हो गया तैयार। You can see this, very simple बन गया हमारा, ठीक है। ये हो गया छोटा सा पार्ट। बढ़ते हैं आगे। अब ज़रा इसमें देखिएगा, इसमें कई लोगों को बड़ी परेशानी होती है जी, क्योंकि इसमें एक नए कमांड की ज़रूरत हमें पड़ेगी इस जगह पर। ये जो पिरामिडल शेप में है उसको बनाने के लिए हमें लॉफ्ट कमांड की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो अगर किसी ने लॉफ्ट कमांड को नहीं देखा है तो लेक्चर नंबर 2 देख लीजिएगा थ्री डी मॉडलिंग का, तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो लॉफ्ट कमांड यहाँ पर यूज़ किया गया है, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो first of all what we need to do, we need to start this, this portion, bottom portion, okay. मैं एक बॉक्स ले लेता हूँ यहाँ से सिंपली, और बॉक्स का क्या डायमेंशन रहेगा आप देख सकते हो, 34 बाय 34 इधर दिया हुआ है और यहाँ पर भी 34 बाय 34 का दिया हुआ है, है ना। तो दोनों का डायमेंशन बराबर बराबर है, यानी 34 34 68 का होगा। तो मैं यहाँ से बॉक्स में ले लेता हूँ, ये ले लिया 68 टैब 68 इंटर, और ऊपर जाऊँगा 15 का, यहाँ से मैंने 15 ले लिया, ये रहा हमारा 15 inter, you can see this, ठीक है। ये हमारा आ चुका है। अब बात कर लेते हैं आ, इसकी। ये देखिए यहाँ से हमारा 18 है और ऊपर जाऊंगा मैं कितना 9 का है एंड यहाँ से 12 का है, ठीक है। तो आप क्या करो, एक लाइन ले लो और यहाँ से मैं जाता हूँ 18 इंटर, और मैं क्या करता हूँ इधर से ऊपर जाऊँगा 9 इंटर, और ये ले लिया 12 इंटर, और यहाँ से मैंने इसको किया सेलेक्ट, ठीक है।
अब मैं क्या करता हूँ, इसको टोटल सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से आप मिरर ले सकते हो, थ्री डी मिरर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, टू डी का भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो प्लेन हमें लेना है वो वाई जेड लेना है। आप यहाँ पर जाइए, वाई जेड पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद हमको यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ से नो करना है। क्यों, क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, डिलीट सोर्स ऑब्जेक्ट। अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो आप बेशक यस पे क्लिक कर सकते हो, नहीं करना है तब नो पे क्लिक कीजिए। इस तरह से आ गया। एक बीच में मैं एक सिंपल सा लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। इससे होगा ये कि आप आसानी से इसको प्रेस पुल कर पाएंगे और आपका मटेरियल रिमूव हो जाएगा। आप देख सकते हो, डिलीट कर दीजिए। You can see this, ये हमारा बिल्कुल भी आसानी से आ चुका है। अगला स्टेप क्या रहेगा, एक हमें 68 बाय 68 का रेक्टेंगल लेना है, फिर 24 24 24 यानी 48 48 का हमें एक और रेक्टेंगल लेना, दो रेक्टेंगल लूँगा मैं। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे एक बड़ा वाला रेक्टेंगल ले लेता हूँ, यहाँ से पकड़ के यहाँ तक ले लिया, और एक और मैं बाजू में लेता हूँ, यानी 48 टैब 48 का मैंने ले लिया। अब इसको पकड़ूंगा मैं, M is the shortcut for move, and then यहाँ पे मैंने सेंटर पे उठाया एंड then इसके सेंटर पे मुझे रखना है। तो ये सेंटर तो नहीं दिखा रहा है ना, देखो यहाँ पर कितनों भी कर रहा हूँ, we couldn't find the centre point of this face, then how could we find that. तो यहाँ पे देखिएगा आपके सामने एक थ्री डी ऑब्जेक्ट स्नैप का ऑप्शन मिलता है और इसके बाजू में एक एरो मिलता है। आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, देखिए यहाँ पे सेंटर ऑफ फेस वाला ऑप्शन आपका ऑन होना चाहिए, तभी जा करके आप यहाँ से सेंटर ऑफ फेस मिल ढूंढ पाएंगे। ये रहा हमारा सेंटर, ठीक है, तो आसानी से आ गया ये हमारा। अब देखते हैं ज़रा सा इसकी हाइट कितनी है। तो इसकी जो टोटल हाइट दी हुई है सर जी, ये आप देख सकते हो, ये कितना है हमारा 42 का है, लेकिन हम लोग यहाँ से ऊपर से लिए हैं ना, तो 42 माइनस 15 करना होगा, तो कितना हो जाएगा, शायद 27 आएगा। आ, कितना आ जाएगा, 27 ना, ओके। तो 27 में मैं ऊपर की तरफ इसको मूव कर देता हूँ, इस पॉलीलाइन को सेलेक्ट करूँगा, ये जेड एक्सिस वेक्टर को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से 27 में मैंने इसको क्लिक कर दिया। कैलकुलेट कर लीजिएगा, अगर दिक्कत आती है तो आप अपने हिसाब से ले सकते हो, ठीक है। इस तरह से मैंने ले लिया है। Now we are going to use the loft command, और यहाँ पे है हमारा लॉफ्ट कमांड, ठीक है। तो लॉफ्ट का इस्तेमाल करके आप दोनों को कंबाइन कर सकते हो। जैसे कि मैंने इसको सेलेक्ट किया, देखिए यहाँ पे हमें क्या है, दो ऑप्शंस मिल रहे हैं। ये कब आता है पता है, जब आपका ये सिलेक्शन साइकिलिंग वाला बटन ऑन रहेगा, तभी आप आसानी से आ, इस लिस्ट में से जो आपको चाहिए उसको सेलेक्ट कर सकते हो। इसका नाम है सिलेक्शन साइकिलिंग। तो आपको चाहिए पॉलीलाइन, तो पॉलीलाइन सेलेक्ट कीजिए और फिर इस पॉलीलाइन को सेलेक्ट कीजिए और इंटर कर दीजिए, एक बार और इंटर कर दीजिए। इससे होगा ये कि आप इस तरह से दोनों प्रोफाइल को लॉफ्ट कर सकते हैं और जो आपको चाहिए वैसा शेप आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये हमारा हुआ दूसरा। अब यहाँ से देखिएगा इधर से कितना ऑफसेट लिया गया है 15, और इधर से भी 15 लिया गया है, ठीक है। तो मैं कॉपी एजेस का इस्तेमाल करूँगा जो कि मैंने किया हुआ है। मैं इस एज को सेलेक्ट करूँगा, इंटर करूँगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा और ये रहा हमारा 15, ठीक है, ये हो गया। फिर से मैं लेता हूँ वही एज लेता हूँ, यहाँ से कॉपी करूँगा, इसको सेलेक्ट करूँगा, इंटर करूँगा, इधर से फिर 15, and that is the way. यहाँ से आप प्रेस पुल कर सकते हैं और नीचे कितना जाना है आप देख लीजिए, नीचे हमारा है 15 का, तो आप 15 ले सकते हो, ठीक है। ये रहा हमारा 15 इंटर, एंड then आप यहाँ से इसको ऐसे कर दो और यहाँ से इसको ऐसे कर दो, ठीक है। तो इस तरह से मैंने इस पार्ट को भी बना लिया है। ये देख लीजिए कितना आसान है, आई बात समझ में, वेरी सिंपल। देन देखिएगा ये ब्लॉक और ये ब्लॉक यानी ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों अलग अलग है, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ से यूनियन कर सकते हैं, सॉलिड यूनियन। आपको सेलेक्ट करना है और इंटर कर देना है, इससे होगा ये देख लो आराम से आ गया, ठीक है। और इसी तरह से आप इस तरह का लॉफ्ट कर सकते हैं। चलते हैं अगले पार्ट की तरफ। ये देख लीजिए, इसको आप किस साइड से बनाएंगे कि हमारा काम आसान हो जाएगा, आप देख लीजिए, ठीक है। तो मुझे लगता है कि अगर मैं राइट साइड से यानी एरो वाले साइड से बनाऊंगा तो ज़्यादा बेहतर होगा, है ना, क्योंकि इसमें ज़्यादा पोर्शन है। फिर मैं बाद में जो है ये कटआउट निकाल दूंगा, ठीक है। हम्म, चलते हैं, बनाते हैं राइट साइड लेफ्ट साइड से। पहले तो मैं यहाँ पे साउथ ईस्ट कर लेता हूँ, है ना, बाद में देखेंगे इसको क्या करना है। तो आप इसको उठा के इधर कर दीजिए, छोटे छोटे पार्ट्स हैं। यहाँ से मैं लेफ्ट साइड में जाता हूँ, ये पहले बता देना चाहिए था, बाद में आप बोलते हो, है ना, पहले पूछ लेना चाहिए था। आप लोग बोले थे कि ये बना लूँगा मैं, है ना, लेकिन अभी फिर से पूछ रहे हो, चलो कोई बात नहीं, बता देता हूँ, नो इशू। लेफ्ट साइड से, लेफ्ट साइड से हम लोग करेंगे काम, ठीक है। देखिए सबसे पहले इसका टोटल जो लेंथ है वो है 100 और ये हमारा है 75 का, तो मैं 100 बाय 75 का एक रेक्टेंगल ले लेता हूँ। ये रहा 100 टैब 75 इंटर, और इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, X is the shortcut for explode कर दो ताकि सारे लाइंस हमारे अलग अलग हो जाएं। ओके, अब देखिएगा क्या है, सो ये टोटल हो गया हमारा, ये देखिए ये टोटल है 32, 32 और ये 25, तो मैं नीचे से 25 की तरफ जाता हूँ ऑफसेट में, ये हो गया, और यहाँ से 32 ले लेना है और इधर भी हमें 32 ले लेना है, ठीक है। टी आर डबल स्पेस कर देता हूँ, ये हो गया हमारा। अब बात कर लेते हैं आगे, ये हमारा काम हो चुका है, बाद में मैं बताता हूँ इसको कैसे करना है। सो हम्म, अब देखिए इसमें क्या है, ये देख लीजिए, यहाँ से 25 है, इधर से भी प-, 50 है, इस तरह से ले सकता हूँ मैं 25 25 का। ओ फोर ऑफसेट 25 इंटर, ये लिया और ये भी ले लिया, ठीक है, क्योंकि 100 का है, टी आर डबल स्पेस। और ऊपर वाला कितना है जी, यहाँ पे 36 का है, है ना, या 38 का है, 36 का है, तो आप 36 ले लो, O four offset 36 enter ले लिया। फिर F is the shortcut for fillet, R is the shortcut for radius, M is the shortcut for multiple. तो हमें क्या है, ये सब मैं कनेक्ट कर सकता हूँ आसानी से, no problem. T R double space करके इसको आप हटा दीजिए, ये हमारा आ गया है। आ, नहीं तो हम क्या करेंगे, ये तो है नीचे तक है ना, तो मैं क्या करता हूँ इसको अंडू कर देता हूँ, ठीक है, ऐसे ही ले लेता हूँ मैं, बाद में देखेंगे। इसको मैं पकड़ता हूँ, साउथ वेस्ट ले लेता हूँ क्योंकि लेफ्ट साइड से स्टार्ट किया है। यहाँ से मैं प्रेस पुल लेता हूँ, इसको सेलेक्ट किया, इसकी टोटल लेंथ देखिएगा 63, तो ये मेरा 63 रहा। इसको भी मैं 63 ले लेता हूँ। अब इसकी कितनी बात करेंगे, ये देखिएगा 38 में है, तो आप इसको टोटल जो है वो 38 में ले सकते हैं और नीचे वाले को भी 38 में ले सकते हैं। आई बात समझ में? ऐसा कुछ हो गया हमारा बराबर। अब इसकी बात करेंगे ये वाला, तो ये कितना है 38 माइनस 19, तो बचेगा यहाँ पे 19 का 19 इंटर, ठीक है। ये देख लो कितना आराम से आ गया। अब यहाँ से यूनियन कर दूंगा, सॉलिड यूनियन, सबको सेलेक्ट, इस तरह से मैंने बना लिया है। अब बात कर लेते हैं इसकी 12 एंड 9, इधर से भी 12 एंड 9 का ले लेता हूँ, ठीक है। इट्स वेरी सिंपल, लाइन ले लो यहाँ से, ये ले लिया मैंने 12 इंटर और ऊपर जाता हूँ 9 इंटर, फिर इसी तरह से यहाँ पर भी 12 इंटर, ऊपर 9 inter, I am sorry taper हो गया ज़रा सा, 9 इंटर, एंड देन यहाँ से मैं इसको प्रेस पुल करके मटेरियल रिमूव कर दूंगा, ठीक है। इट्स वेरी सिंपल, ये देख लो क्या है इसमें, कुछ भी दम नहीं है, ठीक है, बट ठीक है, अच्छा है। अगर बेसिक बेसिक चीज़ों में हमें कॉन्फिडेंस आएगा तभी हम बड़े बड़े पार्ट्स बना पाएंगे। तो ये हमारा तीसरा पार्ट हो गया, बिल्कुल आसान है ना। ओके, चलते हैं अगले पार्ट की तरफ। इसको देख लो, बिल्कुल आसान है, आप राइट साइड से ले सकते हो आराम से। 12 नंबर का पार्ट है हमारा। चलते हैं, स्टार्ट करेंगे। ये जो एरो दिया हुआ है उसी साइड से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, राइट साइड से स्टार्ट करेंगे। पहले तो U C S double enter कर दीजिए, इसको ठीक कर लेता हूँ मैं, यहाँ से साउथ ईस्ट ले लेता हूँ, है ना, ताकि हमें अच्छे से पता चले। बाद में हम किसी भी डायरेक्शन में अपने ऑब्जेक्ट को रोटेट कर सकते हैं, कितने भी डिग्री में रख सकते हैं। अगर इसको रोटेट करना है तो यहाँ से थ्री डी रोटेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। हेयर वी हैव, और ये तो हमारा सही सही है, नो प्रॉब्लम। और अगर मैं इसको भी रोटेट करना चाहता हूँ तो कर सकता हूँ। देखिए यहाँ से मैं फिर से थ्री डी रोटेट में जाता हूँ, और यहाँ से पकड़ ऐसा कर दो तो आपकी मर्जी, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, किसी में भी आप जा सकते हो, ठीक है। चलते हैं इसको बना दें। राइट साइड से स्टार्ट करूँगा, this is our right side. और राइट साइड में जाने के बाद हमें क्या करना है, यू कैन सी हियर, हमें पहले तो क्या करना पड़ेगा आप देख लीजिए। सबसे पहले 50 बाय 45, या तो फिर क्या करना है 50 बाय 45 का मैं एक छोटा रेक्टेंगल ले लेता हूँ। ये 50 टैब 45 इंटर, एंड देन हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट एक्स फॉर एक्सप्लोड, आई बात समझ में। और उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए टोटल लेंथ यहाँ से हमें ऊपर की तरफ जाना है। ये 45 लिया ना, फिर हमें क्या करना है 12, 24 और 12, इस तरह से मुझे ऑफसेट ले लेना है। 12, 24, 12, ओ फॉर ऑफसेट, 12 इंटर, ये लिया, फिर 24 लेंगे, ये रहा 24, फिर यहाँ से 12 ले लेता हूँ। आई बात समझ में। अब देखिए आगे, आगे में क्या है, मैं पहले तो इधर है ना, आ, इधर से मैं एक 90 का ऑफसेट ले लेता हूँ। 90 में क्या करना है, आप इसको ऑफसेट कर सकते हो, या तो अगर आप चाहें तो यहाँ से पकड़ के एक स्ट्रेट लाइन ले लीजिए एंड देन ऑफसेट कीजिए 90 में इस तरह से, और ई एक्स डबल इंटर करके इन तीनों लाइंस को, या हो सके तो इसको भी यहाँ तक कर दीजिए। अब देखिए ये लाइन भी तो यहाँ तक एक्सटेंडेड है ना, इसलिए मैंने इसको भी एक्सटेंड किया है, ठीक। अब यहाँ पे ज़रा गौर कीजिएगा, ये 22 का है और अगेन यहाँ से हमें 40 प्लस ये 10 50 का मुझे ऑफसेट लेना है। तो मैं इधर से क्या करता हूँ, एक और ऑफसेट लेता हूँ। ये ले लिया मैंने कितने का, 22 है शायद ना, ये रहा 22, आ, यहाँ से मैं लेता हूँ 22, ये हो गया। एंड देन यहाँ से मैं क्या करता हूँ 50 का, ठीक है, आप यहाँ से 50 का ले लो। लाइन ले लेता हूँ मैं, इधर से मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। तो बाद में क्या है, इन दोनों लाइन की हमें ज़रूरत नहीं है, टी आर डबल स्पेस करके इस सबको हटा देते हैं। तो इस तरह से मैंने इसको बना लिया है। अब इतना होने के बाद हमें प्रेस पुल करना है, बस कितना प्रेस पुल करना है तो देख लीजिए, इसका टोटल जो है हमारा 50 का है, यहाँ पे आप देख सकते हो 50 का है, फिर इसका जो है 28 का है, फिर इसका है 18 का है, और इस तरह से हम आगे बढ़ेंगे। और इसका टोटल 28 प्लस 22 का है। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। तो देखते हैं क्या है, और बाद में मैं इसको मटेरियल रिमूव करने वाला हूँ, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं फिर हम लोग। चलिए, तो मैं इसको साउथ ईस्ट में ले लेता हूँ, ये रहा हमारा, और यहाँ से मैं प्रेस पुल करूँगा। इसको देखिए हमें लेना है 18, ओनली 18, एंड देन ये हमारा हो गया 18 का। अब इसको देखिए टोटल कितना लेना है, 28 प्लस ये 22 यानी 50 हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आप डायरेक्ट 50 का भी ले लेंगे तो भी चलेगा। एंड दिस इज आवर 50, ये हो गया। और ये मैं जस्ट 28 का ले लेता हूँ और फिर मैं इसको ले लेता हूँ 50 में। Yes we have done it. ठीक, इस तरह से मैंने ले लिया। अब बाद में इसको लूँगा मैं। अब यहाँ से मैं इसको सबसे पहले यूनाइट कर देता हूँ। सबसे पहले यूनियन कीजिए, इसको सेलेक्ट करूँगा यहाँ से ऐसा, और देन हम डिलीट कर देंगे। ये हो गया हमारा, it's very simple. And then what, हमें क्या करना है, यहाँ से 32 में एक एज को कॉपी करना है और यहाँ से 40 में एक एज को कॉपी करना है। तो मैंने आपको बताया है how to copy the edge. यहाँ पे देखिएगा ये रहा हमारा कॉपी एज, और इसको मैं एज को सेलेक्ट करूँगा और इंटर करूँगा। यहाँ पे इस डायरेक्शन में दे दीजिए। यहाँ से हमारा 50 का है, I am sorry 50 का है कि 40 का है, आई एम सॉरी 40 का था, ठीक है। यहाँ से मैं इसको सरका देता हूँ 10 में, ये 40 का था, यस uh, 40 का है। और यहाँ से 32 लेना है, आप यहाँ से 32 ले लीजिए। ये रहा कॉपी एज, इसको सेलेक्ट करता हूँ और इंटर करता हूँ, ये रहा 32 इंटर, ओके। एंड then आप यहाँ से प्रेस पुल करके इसको रिमूव कर दीजिए और इस तरह से मेरा ये इसके बराबर में आ जाएगा। इन बाकी का ये सब हटा दीजिए आप। तो इस तरह से हमारा ये भी पार्ट बन गया है, ठीक है। ये कोई बड़े बड़े नहीं है, लेकिन थोड़ा सा लॉजिक है इसमें बस, बाकी और कुछ नहीं। ओके ओके, आई होप ये पार्ट भी आपको क्लियर हुआ होगा। मैं यहाँ से साउथ ईस्ट में ले लेता हूँ और बाद में आप इसको पकड़ के यहाँ पे रख दीजिए। आई बात समझ में? ओके, चलते हैं आगे। अब आगे में क्या है, ये बना लिया। अभी ये देखिएगा, ये भी बिल्कुल छोटा सा है। मैं क्या करता हूँ, right side sorry left side से हम इसको स्टार्ट करेंगे और लेफ्ट साइड से स्टार्ट करने के बाद देखिए क्या क्या मिलता है। सो हमें ये पूरा बना लेना है, बाद में हम लोग चैम्फर स्टार्ट करेंगे और ये रिब वगैरह भी बनाएंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा लेफ्ट साइड से, ठीक है, ले लिया मैंने। And then we can start from here. Then sixty six, sixty by sixty six का टोटल ले लेता हूँ। लाइन ले लो, ये हमारा 60, ये हमारा 66 इंटर। और आप चाहें तो यहाँ से इसको थिकनेस भी डाल सकते हैं। थिकनेस कितना है हमारा, 12 का ही है, यहाँ से बराबर पैरेलल में आया तो 12 का ही होगा, तो मैं यहाँ से 12 ले लेता हूँ, ठीक है। और इधर से भी मैं 12 का ले लेता हूँ, ओके। ये रहा 12 एंड देन इसके बराबर में जाऊँगा मैं और यहाँ से मैंने इसको ऐसा कर दिया, ठीक है। एंड देन यहाँ से मैं इसको इधर से ऐसा कर दिया, ओह सॉरी यहाँ से 42 में है ना, तो मैं इसको यहाँ से नहीं लेता हूँ, बाद में देखेंगे उसको बनाएंगे।
और देखिएगा क्या है, इसके बाद 42 में मुझे लेना है, एक ऑफसेट ले लेता हूँ 42 इंटर, एंड then यहाँ से मैंने ऐसा लिया, एंड then इस लाइन को यहाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ पे जाके छोड़ दीजिए। बस इतना ही करना है इसमें। और बाद में आप क्या कीजिए, यहाँ से साउथ ईस्ट ले लीजिए या तो साउथ वेस्ट ले लीजिए, क्योंकि we have started from left side, so south west is better option. और यहाँ से हमें करना है प्रेस पुल, और प्रेस पुल के बाद आपको इधर से लेना है, ठीक है। देखिए कितनी आसानी से कैप्चर होता है। अब ज़रा देखिएगा यहाँ पे टोटल 12 12 हो गया, 24 एंड दिस इज 18, 24, 42 हो गया ना टोटल, तो 21 यहाँ पे रेडियस 42 का रहेगा हमारा, 42 का ले लेता हूँ मैं। और यहाँ पे जाने के बाद इस रिब का क्या है, 12 का है, तो आप इसको 12 भी ले सकते हैं। एंड बाद में क्या करना है, इस रिब को सेलेक्ट करना है, M is the shortcut for move command, और मिड पॉइंट से आपको उठाना है और इसके मिड पॉइंट पे रख देना है। आई बात समझ में? ये हो गया। एंड then यहाँ से आपको सॉलिड यूनियन कर लेना है, इंटर कर देना है। बाद में आप इसको साइड में ले लीजिए, ये जो टू डी है उसको हटा दीजिए। अब आगे यहाँ पे हमें फिलेट अप्लाई करना होगा। ये रहा हमारा सॉलिड, सॉलिड के बाद फिलेट एज, और ये रहा edge, edge and radius. Radius हमारा 21, enter enter enter, that's it. And what should we do here, 12 by 12 का हमें चैम्फर भी लेना है। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे फिलेट के नीचे हमारा चैम्फर है और यहाँ से आप डिस्टेंस ले लीजिए 12 इंटर 12 इंटर, ठीक है। देन यहाँ से आप इसको सेलेक्ट कीजिए एंड देन इसको सेलेक्ट कीजिए, enter enter, and here we have. Okay, it was small object, ठीक है। सेलेक्ट करके U C S double space कर सकते हैं हम लोग, और उसके बाद है ना यहाँ से आप साउथ ईस्ट ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। फिर बाद में आप इसको रोटेट करना चाहते हैं तो इसको सेलेक्ट कीजिए, होम में जाइए और यहाँ थ्री डी रोटेट आपको पता ही है, यहाँ से मैं इसको ऐसे कर देता हूँ और इसको पकड़ के मैं यहाँ से ऐसे कर दिया, ठीक है। सो वेरी सिंपल, मैं यहाँ से इसको ऐसे भी ले लेता हूँ, क्लियर। ओके, नाउ सी, अभी ये है, इसको भी आप क्या कर सकते हैं, इसको भी आप राइट साइड से, सॉरी लेफ्ट साइड से ले लीजिए, बिल्कुल आसान है। ओके, लेफ्ट साइड से लेना हम लोगों को। यहाँ से मैं ले लेता हूँ left hand side view and then यहाँ से मैं पूरा प्रोफाइल बनाऊंगा। तो टोटल जो है 98 बाय 20 का एक रेक्टेंगल, 98 बाय 20, 98 टैब 20, ये हमारा हो गया है। देन एक्सप्लोड सेलेक्ट कीजिए, प्रेस कीजिए एक्स फॉर एक्सप्लोड।
एंड देखिए यहाँ से हमारा 14, यहाँ से हमारा 14 और ऊपर 6 गया हुआ है। 14, 14 और 6। O is the shortcut for offset. 14 distance डाल देते हैं। यहाँ से मैंने लिया 14, फिर यहाँ से मैं ले लेता हूँ 14 और ये ऊपर रहेगा 6 का। टी आर डबल इंटर, इसको हटा देता हूँ, ये सबको भी हटा देता हूँ, ठीक है, लाइक this. अब बात करेंगे यहाँ की, देख लीजिएगा कितना है। सो इधर से आप 42 ले सकते हो, इधर से भी 42 ले सकते हो, नहीं तो बीच में एक लाइन ले लो। और देखिए इसका टोटल डिस्टेंस जो दिया हुआ है वो 21 दिया हुआ है और एक डायमेंशन हमारा मिसिंग है, इसीलिए बच्चे लोग परेशान होते हैं। मिसिंग एक्चुअली नहीं है, यहाँ पर है, बट कितना है वो पता नहीं चल रहा है। तो मैं क्या करूँ, 20 का ले लेता हूँ, 20 का ले लेता हूँ, ठीक है। और 20 प्लस 21 ये हमारा हो जाएगा 41। तो मैं करूँगा यहाँ पे लाइन और सेंटर से मैं 41 का एक लाइन ले लिया वर्टिकल, और ये हमारा 14 है तो एक साइड 7 7 का ऑफसेट ले लेता हूँ, this side 7, this side 7, एक लाइन ले लेता हूँ, ये रहा, और यहाँ से ऐसा इसको डिलीट कर सकते हैं, टी आर डबल स्पेस, ये रहा। ओके, आप अगर चाहें तो यहाँ से भी फिलेट अप्लाई कर सकते हो, but fillet radius is not given here, तो इन 3 का हम लोग कंसीडर कर लेते हैं। F is the shortcut for fillet, R is the shortcut for radius, 3 is the radius value, M is the shortcut for multiple. So कोशिश कीजिए कि हम लोग थोड़ा शॉर्टकट का भी इस्तेमाल करें ताकि हमारे काम में स्पीड आए। ओके, इस तरह से मैं ये ले लेता हूँ, ठीक है। देन व्हाट, यहाँ पे तो नहीं है फिलेट, ठीक है, इट्स ओके। तो हम क्या करेंगे, अब जाके प्रेस पुल का इस्तेमाल करेंगे, साउथ वेस्ट लेंगे, आ, ये हो गया हमारा। एंड देन यहाँ से हम प्रेस पुल कमांड का इस्तेमाल करेंगे। ज़रा देख लीजिएगा ये टोटल हमारा कितना है, 21 और उधर 21, यानी 40, यहाँ पे दिया हुआ ना रेडियस 21, तो आप 42 का ले सकते हो टोटल। ये हो गया हमारा, इट्स वेरी सिंपल। आप इसको थोड़ा बाजू में ले लीजिए ताकि ये टू डी इसको मैं डिलीट कर पाऊँ, ठीक है। एंड देन व्हाट, यहाँ पे हमें फिलेट डालना है, देन होल डालना है। इधर से आप सॉलिड में जाइए, यहाँ से मैं फिलेट ले लेता हूँ, then select this one and this one and radius is 21 already given, enter enter enter. Okay, ये हमारा हो गया है। चलो, एंड देन व्हाट, यहाँ से देख लीजिएगा हमें इधर से 24 लेना है, 24 लेना है, ठीक है।
और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस 50 दिया हुआ है। तो क्या करना होगा हम लोगों को, ज़रा सा यहाँ पर मैंने 3 का लिया था ना, तो हम लोगों को यहाँ से 3 कम करके लेना पड़ेगा क्योंकि हम लोग इधर से ले रहे हैं। अगर आप देखेंगे यहाँ से कंसेप्चुअल में तो आपको एज दिखाई देगा। और मुझे क्या करना है, 24 के बजाय मैं यहाँ पे 24 नहीं लूँगा, मैं 3 माइनस करके लूँगा, 21 लूँगा, ठीक है। 21 ले लिया, इंटर कर दिया, ठीक है। यहाँ पे मैं सर्कल ले लेता हूँ, that is the, देखिए अभी जेड एक्सिस का डायरेक्शन है इस साइड, इसीलिए सर्कल का ओरिएंटेशन भी इस साइड आ रहा है। तो हमें इसके लिए क्या करना होगा, we have to select this dynamic UCS, make it on, ठीक है, make this button on dynamic UCS, then जैसा फेस रहेगा वैसा ही हमारा क्या होगा। अभी क्या है, ये अब ज़रूरत नहीं थ्री डी, नहीं तो गड़बड़ आ सकती है। अब देखते हैं इसका होल का डायमीटर कितना है। होल का डायमीटर दिया हुआ है 12 का, तो आप यहाँ से 12 भी डाल सकते हो, 6 रेडियस ले लो, नो प्रॉब्लम। और मैं क्या करूँगा, इस सर्कल को सेलेक्ट किया, C O is the shortcut for copy, and then यहाँ से मैं 50 डाल देता हूँ, इंटर इंटर, ठीक है। और इस तरह से क्या होगा कि आप दोनों साइड ले पाएंगे। And then use this press pull tool to remove the material like this. Okay, and now से यहाँ पे हमें एक सेंटर में लेना है, 20 डायमीटर का एक सर्कल चाहिए। Then C for circle. क्या होता है डायनेमिक यूसीएस अगर आपने ऑन कर दिया ना तो आपको थोड़ी आसानी हो जाती है। डी फॉर डायमीटर 20 ले लेता हूँ क्योंकि बार बार आपको जेड एक्सिस चेंज नहीं करना पड़ता है। तो यहाँ से मैं ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। It's very simple. E for erase. बिल्कुल आज जो है हम लोग ऊपर से नीचे गिरे हैं, है ना, नो प्रॉब्लम, आ, कोई दिक्कत नहीं। जिन बच्चों को छोटे-छोटे पार्ट्स बनाने में तकलीफ़ आती है उनके लिए ये बेहद हेल्पफुल रहेगा। U C S double enter, अगर पिछले लेक्चर्स आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो जाके ज़रूर देखिएगा, इससे आप लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ता है, है ना। और आगे भी इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोस आते रहेंगे, लेक्चर्स आते रहेंगे, क्योंकि जो भी मैं लेक्चर्स अपने बच्चों को लेता हूँ, हमारे स्टूडेंट्स को लेता हूँ, वही जो है मैं अपलोड कर देता हूँ यूट्यूब में, है ना। तो इसके लिए कोई अलग, अ, चीज़ नहीं है, जैसा लेता हूँ थोड़ा बहुत एडिटिंग करके मैं यूट्यूब में डाल देता हूँ, तो आप सबके लिए भी ये उतना ही यूज़फुल है, है ना। इससे आपकी स्किल बढ़ेगी, है ना, और आगे जो भी सॉफ्टवेयर सब सीखेंगे उसमें आपको मदद मिलेगी, ठीक है। I hope ये भी पार्ट आपको समझ में आया होगा। Now rest of the part is remaining just only two. It was, it is very simple. ये हमने एक बार बताया हुआ है तो मैं इसको फिर से नहीं बताने वाला हूँ, जस्ट ये 15 नंबर वाला बता देता हूँ, ठीक है।
आ, ये मैंने लेक्चर नंबर इसमें किसमें बताया था, शीट नंबर 2 में बताया था, ठीक है। तो ये सिर्फ डायमेंशंस अलग हैं, बाकी का तरीका जो है वो आप जानते हो, ठीक है। अगर नहीं तो फिर से ट्राई कीजिए, देन नहीं आया तो फिर मैं बताऊंगा, ठीक है। चलते हैं, इसको लेफ्ट साइड से ले लेते हैं, it's very simple. Left side मैंने लिया, यहाँ से लेफ्ट ले लेता हूँ। लेफ्ट में जाने के बाद हमें क्या करना है, सेंटर स्टार्ट एंड वाला एक सर्कल या तो आर्क भी ले सकते हैं हम लोग। यहाँ से हम आर्क का इस्तेमाल करेंगे, सेंटर स्टार्ट एंड। ये देखिएगा, या तो सेंटर ले लिया मैंने यहाँ से, इसका रेडियस कितना है, डायमीटर दिया हुआ 48, मतलब 24 का रहेगा इसका रेडियस, ठीक है। तो यहाँ से मैं 24 ले लेता हूँ, इंटर कर दिया, एंड then यहाँ से मैंने ऐसा कुछ कर दिया, ठीक है। और उसके बाद हमें क्या करना है, you can see here 80 है, तो 80 मतलब 40 का ले सकता हूँ। यहाँ से लिया मैंने, ये लिया 40, और यहाँ से मैं ऐसे कर लेता हूँ, लाइन ले सकता हूँ, इधर से पकड़ो यहाँ तक ले लो। अब ज़रा देखिएगा इसके centre to centre distance you can see 64 is given, centre to centre 64, और ये है टोटल 40 का, मतलब इसका जो यहाँ से डिस्टेंस होगा वो 20 का होगा ना, है ना। 64 प्लस 20 that is 84, तो मैं सेंटर से 84 ले लेता हूँ, you know यहाँ से मैं 84 लेता हूँ। और ऊपर जाएंगे, ऊपर कितना जाना है, तो जितना पैरेलल में ये रहा 16 का, तो आप 16 का ले सकते हैं, और ये रहा, ठीक है, टी आर डबल स्पेस, ठीक है, इधर से आप डिलीट कर दीजिए, नो इशू। आओ I am sorry, इसको हमें ट्रिम नहीं करना है, नहीं तो गड़बड़ आ जाएगी। ई एक्स डबल इंटर कर दो इस तरह से, क्योंकि इसकी जो लेंथ है, सॉरी विड्थ जो है वो कम है और इसकी ज़्यादा है। ये 64 है, ये 40 है, है ना। और यहाँ से हम लोगों को क्या करना है, साउथ वेस्ट में जाना है। एंड then यहाँ से आप क्या करते हो, press pull, and then press pull के बाद ये लेता हूँ, 64 ले लिया मैंने टोटल, और इसको लेना है टोटल 40 का, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, 64 माइनस 40 कितना हो जाएगा जी, मतलब कितना बच गया हमारा 26 ना, तो 13 मैं इधर सरका देता हूँ, तो 13 इधर रहेगा, 13 उधर रहेगा, मतलब नहीं गलती आ गई लगता है, नो प्रॉब्लम। मैं इसको क्या करता हूँ, एम फोर मिड पॉइंट ले लेता हूँ, यहाँ से पकड़ा मैंने, गलती हो गई जी, हम्म, लगता है कम ज़्यादा हो गया। <clears throat> 64 माइनस 40 यानी 16 ना, यस 16, तो अंडू करता हूँ ज़रा सब, मैं फिर से इसको मूव करूँगा, ठीक है। 64 माइनस 40 बचा हमारा 26, तो 13 का सही तो है, मूव करता हूँ फिर से मैं इसके मिड पॉइंट को मैं उठाऊँगा और जाके यहाँ पे देखिएगा मिड पॉइंट है, ऐसे उठा दिया। कैलकुलेशन में दिक्कत आ रही है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। देन यूनियन कर देता हूँ मैं, और यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, सॉलिड एज एंड देन इसको सेलेक्ट किया एंड देन इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से आपको रेडियस लेना है 20, इंटर इंटर इंटर, ठीक है। And this is the way of creating this small part. Okay, तो जो जो बेसिक बेसिक पार्ट्स में दिक्कत, अ, जिनको आ रही है उनके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और यहाँ से centre and then 24 is the diameter, D for diameter 24 enter and then press pull, यहाँ से आप मटेरियल रिमूव कर दीजिए एंड देन यहाँ से आप डिलीट कर दीजिए। मैं सेव कर लेता हूँ, यहाँ से थ्री डी नाइन कर देता हूँ और इस तरह से मेरा ये पार्ट कंप्लीट हुआ। और आज के लेक्चर में हमने कितने पार्ट्स देख लिए हैं, टोटल 7 पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। छोटे-छोटे थे ये सब, आपकी स्पेशल फरमाइश पर हमने किया है, ठीक है। It's very simple, very easy. I hope ये बेसिक बेसिक पार्ट्स में आप सभी को किसी भी तरह से कोई परेशानी नहीं आई होगी, और अगर आती है तो नेक्स्ट लेक्चर में आप ज़रूर पूछ सकते हो, ठीक है। Thank you for this session, thank you for joining digital CAD. उससे पहले ज़रा सा क्या कर लेता हूँ मैं, इन सबको थोड़ा कलर डाल देता हूँ। देन यहाँ से सेलेक्ट कीजिए, कंट्रोल 1 कर देता हूँ, then select some colours to this part and इसको भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से येलो कर देता हूँ, देन सेलेक्ट दिस वन, ये रहा मेरा ग्रीन, सेलेक्ट कीजिए, यहाँ से ले लेता हूँ मैं दिस कलर एंड देन यहाँ से आप एनी वन कलर, है ना। This are the basic basic parts, बिल्कुल बेसिक बेसिक थे हमारे, ठीक है। तो आज के लेक्चर जो है उतना टफ नहीं रहा होगा आप सभी के लिए। ओके, ये हो गया हमारा। अंदर यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, रियलिस्टिक को चेक कर देंगे। इससे क्या होगा कि आप जो है आसानी से देख पाएंगे, यू कैन सी, ठीक है। इट्स वेरी वेरी सिंपल। मैं ज़रा इसको भी सरका देता हूँ इस साइड में, इसको पकड़ के मैंने इधर रख दिया। अच्छे से समझने के लिए क्या है, है ना, ज़रूरी है कि बाबा एक एक पॉइंट को हम गौर से देखें, सीखें, है ना। इस तरह से मैंने सारे पार्ट्स को ले लिया है। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, bye bye, take care, good day.